डोभाल जी के अननोन गनमैन के फैसले या मैं बोलूँगी जो किस्से हैं इतने फैल गए हैं, इतने आगे बढ़ गए हैं कि इस वक्त यूएसए तक को उन्हें तलब करना पड़ रहा है। ऐसी ऐसी न्यूज आ रही है जो आप सोच नहीं सकते हैं, बहुत मजेदार है।
मेरे प्यारे पन्नू को यह पूरा शक नहीं, पूरा यकीन है कि भारत सरकार ने उसकी हत्या करने की कोशिश करी है, जिसमें शामिल हैं एनएसए Ajit Doval साहब।
और वो एक समन इशू कर देते हैं। ये बड़ा रिचुअल है, कई बार हो चुका है ऐसे समन, तो these are not something to be taken.
समन पर भारत की सरकार ने कड़ा ऐतराज जता दिया। विदेश मंत्रालय ने आरोपों को निराधार बता दिया। विदेश मंत्रालय का कहना है कि इस मुद्दे पर हमारा स्टैंड बदलेगा नहीं। पन्नू का संगठन गैर कानूनी है, आतंकी गतिविधियों में शामिल है।
गेम तब शुरू होगा 21, 22, 23 सितंबर को, जब modi ji पहुंचेंगे डोभाल साहब के साथ और जयशंकर साहब के साथ, वो पहुंचेंगे America. Then the game will start.
Secretary हैं विक्रम मिस्री मिस्री साहब, उन्होंने बोला कि this is unwarranted and unsubstantiated. काफी एक स्ट्रॉन्ग रिप्लाई दिया।
और इससे बेटर स्टेज modi ji के लिए हो नहीं सकती then US की सॉइल पे बैठकर modi ji ये ललकार दे।
अभी जा रहे हैं modi ji आने वाले कुछ दिनों में यूएस। उससे एक बात यह प्रूव हुई है कि this is a very very high stakes visit.
लेकिन पन्नू इस टाइम पे बहुत डरा हुआ है। अब पन्नू इतना डरा हुआ है कि पूरी अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट, जो गहरे राज्य की एस्टेब्लिशमेंट है, वो इसके पूरे सपोर्ट में आ रखी है।
modi ji ने इस डिप्लोमेटिक ट्रिप के अंदर एक इंडिकेशन दे दिया कि मैं डीप स्टेट को उन्हीं की कंट्री में बैठकर मैं उनको आईना दिखाऊंगा।
ये पन्नू है, मैं पन्नू से ये पूछना चाहता हूं, पन्नू बेबी तुम इतना गुस्सा क्यों रहते हो? एक बात बताओ यार, तुम कभी प्रधानमंत्री modi ji से, कभी डोभाल साहब से, तुम सबसे लड़ाई करते रहते हो, सबको धमकियां देते रहते हो। कभी तुम कहते हो कि एयर इंडिया का जहाज़ गिरा दोगे, कभी तुम कहते हो पार्लियामेंट में हमला कर दोगे। पन्नू देखो, तुम्हें तो हम इतना प्यार करते हैं, तुम्हारा यहाँ पे हमने गुड्डा बना के रखा, देखो यहाँ पे बैठ जाओ बेटा आराम से, हाँ वेरी गुड। अब देखो ये हो क्यों रहा है दोस्तों, मैं आपको बताता हूं ये हो क्यों रहा है। पन्नू को इतना सीरियसली लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें डोभाल साहब का नाम है, क्योंकि प्रधानमंत्री अब पन्नू कोई नॉर्मल बात नहीं करता। पन्नू की एक आदत है, पन्नू ने आज तक एक सुई उठा के यहां से यहां नहीं रखी। Pannun is a complete failure in life. Pannun has achieved nothing, zero. Pannun का सिर्फ एक क्लेम टू फेम ये है कि वो modi ji को लेके, भारत को लेके कुछ कुछ बोल देता है, भारत का मीडिया इसको उछाल देता है। Pannun gets his 15 seconds of fame, then Pannun is fine. अब देखना, पन्नू ने ये इल्जाम लगाया है, ये केस फाइल कराए, केस फाइल कर दिया उसने, दे दिया हजार डॉलर, केस फाइल हो गया। अब पन्नू क्या करेगा, 3 महीने के लिए चुप हो जाएगा, फिर 3 महीने के बाद ये जागेगा नींद से, फिर कुछ बकवास करेगा, फिर सुर्खियों में आएगा, फिर सो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको ये बात बताता हूं कि ये काम हुआ क्यों है और पन्नू ने ये काम क्यों कराया है, किसने पन्नू से करवाया है। पन्नू क्या कह रहा है कि 2023 में उसके ऊपर असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ। यही बोल रहा है पन्नू कि 2023 में मुझे मारने की कोशिश करी लेकिन वो विफल हो गई।
वो जो प्लानिंग थी वो विफल हो गई, फेल हो गई। फिर पन्नू कह रहा है कि यार निज्जर को 2023 में मारा था। अब मैं एक बात पूछना चाहता हूं, ये 2023 के बाद पन्नू एक साल के बाद क्यों जागा है? अचानक पन्नू की नींद खुली और पन्नू बोला मैं डोभाल साहब के ऊपर केस करूंगा। कारण क्या है भाई? केस तुम एक साल पहले करते, जब तुम हल्ला कर रहे थे पूरे कि मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, मुझे मारने की कोशिश है। यार मैं एक बात बताऊं, ये सब झूठी बातें हैं। पन्नू को मारना कोई मुश्किल है यार? पन्नू को मारना होता बहुत पहले निपटा देते। पन्नू को मारना कोई मुश्किल है? ये सब क्या होता है ना कि ये सब प्लानिंग होती है। मैं आपको समझाता हूं। modi ji जा रहे हैं तीन दिन के लिए यूएस, मोदी सरकार के ऊपर केस कर दिया आपने डोभाल साहब। अब जब भी modi ji जाते हैं उनके साथ डॉक्टर जयशंकर और डोभाल साहब भी जाते हैं, और यूएस का दौरा बड़ा इंपॉर्टेंट है, जाहिर सी बात है डोभाल साहब भी होंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो आप पहले इनके ऊपर केस कर दो। इनको ऐसा लगता है कि इनके ऊपर केस करेंगे यूएस कोर्ट। अब पन्नू क्या बोल रहा है ये देखिए, पन्नू क्या बोल रहा है? पन्नू बोल रहा है कि to hold the Modi government accountable in front of a US court. Wordings देखिए, मोदी गवर्नमेंट को ये अकाउंटेबल करेंगे यूएस कोर्ट के सामने, जैसे यूएस कोई खुदा है। ये खालिस्तानियों को तो लगता है ना कि गोरी चमड़ी वाला मिल गया भगवान है, तो उसके पैर वैर पकड़ लेते हैं, राइट। ये सारे खालिस्तानियों के साथ ही मेंटल प्रॉब्लम है। कनाडा, वो कनाडा पहुंच गए, कनाडा, यूके पहुंच गए, इन्होंने जहां गोरा देखा उन्होंने उसको भगवान करार दे दिया कि यही भगवान है, यही खुदा है। ये खालिस्तानियों के साथ एक प्रॉब्लम है बड़ी। तो ये कह रहे हैं कि holding Modi government accountable in front of a US court. ये करवाया किसने दोस्तों? ये अमेरिकन डीप स्टेट ने करवाया है, सीआईए ने करवाया है। ये सीआईए ने क्यों करवाया है? क्योंकि अब मैं बताता हूं अमेरिकन क्यों करवाएंगे। अब आप बोलेंगे साहब वो तो दोस्त हैं। देखिए कोई दोस्त नहीं है, कोई दुश्मन नहीं है, सब अपने फायदे का देखते हैं। भारत भी यही काम करता है, अमेरिका भी यही काम करता है, कोई इसमें दूध का धुला नहीं है। Let me be very honest. दोस्तों ये जो पूरा केस हुआ है ना मोदी सरकार के ऊपर, Ajit Doval साहब के ऊपर, ये जो पूरा केस हुआ है, इससे एक बात प्रूव हो गई है beyond a shadow of doubt कि जो modi ji की विजिट है इक्कीस बाईस तेईस सितंबर को इस साल, अभी जा रहे हैं modi ji आने वाले कुछ दिनों में यूएस, उससे एक बात यह प्रूव हुई है कि this is a very very high stakes visit. ये जो केस हुआ ये केस नहीं है, इस केस की कोई मान्यता भी नहीं है, राइट। इस केस की जीरो मान्यता है। लेकिन आपको एक बात पता होनी चाहिए, और आपको दोस्तों बात यह पता होनी चाहिए कि यूएस तगड़ी तरीके से नेगोशिएट करेगा। ये तरीके होते हैं नेगोशिएट करने के कि आप पहले दूसरे बंदे को जिससे आप नेगोशिएट कर रहे हो डील के लिए ना, वो चाहे आपका दोस्त हो चाहे आपके बड़े फ्रेंडली रिलेशंस हो, आप कुछ ऐसा करो कि वो बंदा बैकफुट पे चला जाए, वो बैकफुट पे चला जाए बिल्कुल। और जब आप नेगोशिएट करें तो आपको खुश करने के लिए वो अच्छा ठीक है, ये ये पन्नू वन्नू का ना ये रफा दफा करवाओ, निज्जर का रफा दफा, आप जो बोलो हाँ बोलो, ये चाह रहा है ये। आपको लगता है ऐसा होने वाला है?
डोभाल साहब बैंड बजा देंगे वहां पर अमेरिकन का। और आप देख लेना, ज्यादा दिन दूर नहीं है, twenty first, twenty second, twenty third high stakes meeting होने वाली है यूएस में, बड़ी बड़ी डील्स इसमें साइन होने वाली हैं, बड़े बड़े इसमें डिसीजंस लिए जाएंगे। और उन्हीं डिसीजंस को, क्योंकि अमेरिका नेगोशिएट कर रहा है भारत से, लेन देन जब होता है ना कि नहीं मैं तो इतना नहीं दूंगा इतना दूंगा, नहीं नहीं तुम्हें ज़्यादा देना पड़ेगा, हम तुम्हें इतने पैसे दे रहे हैं, ये सब बातें होती हैं जब अरबों डॉलर की, तब दोस्तों ऐसी चीज़, ये ऐसे कुत्ते छोड़े जाते हैं कि तू ना कोने से भौंक देना ज़रा, तू थोड़े से दांत दिखा देना यहाँ से, तो ये लोग प्रेशर में आ जाएंगे, फिर हमारी बात मान लेंगे क्योंकि हमारे देश में आ रहे हैं, हमारे मुल्क में आ रहे हैं।
यहां पर ये केस की जो न्यूज आई उसके बाद आते साथ यहां पर एमईए की कल जो ब्रीफिंग थी उसके अंदर एमईए ने बोला कि साहब जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं विक्रम मिस्री, मिस्री साहब, उन्होंने बोला कि this is unwarranted and unsubstantiated. काफी एक स्ट्रॉन्ग रिप्लाई दिया और ये बड़ी क्लियरली चीज बोली कि देखिए साहब ये एक अनलॉफुल बॉडी है जिसका नाम है सिख्स फॉर जस्टिस, हम इसकी कोई बात को विश्वास नहीं करते हैं। As a matter of fact मैंने आपसे एक दो दिन पहले बताया था कि 2019 में हमने सिख्स फॉर जस्टिस को बैन किया था। 2024 में वो बैन हट रहा था, लेकिन एक ऐसे थोड़ी मस्ती करने के लिए उसके पन्नू के घर में हमने एक चिट्ठी भेजी थी भारत की एस्टैब्लिशमेंट ने कि साहब आप जरा ये बताइए कि भाई आपको दोबारा बैन क्यों नहीं किया जाए। अब जैसी वो चिट्ठी पहुंची उसके एक आधे दिन के बाद पन्नू के घर के बाहर आग लग गई, उसकी हालत वहां पर वैसी पतली हो गई। आ, सबको पता ही है कि भाई राहत राव और तारिक खियानी के साथ क्या क्या हुआ था। वहां पर एक, एक को तो कुछ पेट्रोलियम वेट्रोलियम फेंक के जला दिया था और दूसरे आदमी की बहुत ठुकाई करके उसको एक मैसेज देके वहां पर छोड़ा गया था कि भैया आपने ये जो कार्यक्रम है इसको जरा आप छोड़ दीजिए। किसने किया मुझे नहीं पता अब, लेकिन हमको ये भी पता है कि निज्जर के एक और जो एसोसिएट था जो कैलिफोर्निया में एनएच, उनका जो नेशनल हाईवे 55 नंबर कुछ है उसके ऊपर जा रहा था, उसके ऊपर किसी ने गोलियां चलाई। उसके बाद एक और ढिल्लों करके बंदा है जिसके ऊपर कनाडा में I think, uh, Ottawa के पास कहीं पे उसके ऊपर गोलियां चली, तो उसके घर के ऊपर गोलियां चली। तो एक, एक ना एक तरह से ये जो एक खालिस्तानी क्या नाम है, ये जो गैंगस्टर्स हैं, ये जो क्रिमिनल्स हैं, ये जो टेररिस्ट हैं, इनके अभी आपस में भी थोड़े झगड़े हैं और कुछ और भी चल रहा होगा वो तो हमको पता नहीं, लेकिन पन्नू इस टाइम पे बहुत डरा हुआ है। अब पन्नू इतना डरा हुआ है कि पूरी अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट जो गहरे राज्य की एस्टैब्लिशमेंट है वो इसके पूरे सपोर्ट में आ
ये जो है ना पन्नू, ये जो मेरी डार्लिंग पन्नू है, ये पन्नू माउथ पीस है। ये पन्नू कुछ नहीं बोल रहा क्योंकि पन्नू का ये सर है ना पन्नू का, ये ये पन्नू का सर खाली है, इसके अंदर गोबर भरा हुआ है।